हेलोग विलकम तो वाइफाय सेटी चेंजिंग तवी ओफ लेंडिंग सवा करते हैं आप सबी का इंडिया कि नबरावाइस ट्रडी चेनल वाइफाय स्थेटी पे सब्सक्राइब आपको कवर करते हैं उमीद करता हूँ आप इसे रेगुलर देखते होंगे शेर करते होंगे ताकि आपकी नॉलेज जो है वो डे बार डे इंक्रीज होती रहे हैं और देश में दिन्या में क्या चल रहा है हर चीज का पास प्रिजेंट फीचर जो है आपको पता रहे हैं तो चलिए यूसफुल है और आपको 80-90 परसंट कोशन जो आपको देखनी को मिलेंगे साथ में अगर आप किसी पर एक्जाम की प्रपरेशन नहीं कर रहे हैं तो जादा बहतर होगा क्योंकि आपकी जो नॉलेज होगी दोस्तों बहुत जादा अच्छी होगी आपकी कली जहां पर सबसे पहले बात करते हैं मैंने आप से कल पूछा था इंटरनाशनल योगा डे का थीम जो है दोस्तों योगा फॉर वेलनेस तो भी आपका सही आंसर है कौन सा देश जुनिया में अफ्डियाई प्रवा का पांचवा सबसे बड़ा प्राप्त करता है तो फिफ्ट नंबर के उपर जो है सबसे मैक्सिमम जो एडियाई आया है नमबर वन पे यूएस ये देन चायना देन हंकॉंग इन चायना देन सिंगापुर उसके बाद में ह इंडिया तो पांच यूपे इंडिया आउट फ्लो के अंदर बात करें तो हमें 18 रैंक में आउट फ्लो ठीक है चलिए दोनों रहें रखेगा भारत ने किस देश के साथ हाइडोजन टास्पोर्स का शुभारम में जोकी किया है तो यह हमने युए से के साथ में दोस्तों बन संवरल में ओगता है और वह 21 जून को अएं तब यहां जोकी शुद दोस्तों बनाते हैं चली आगे बात करते हैं इसके आदाव अगर आपको घर बेंटीं इन्डिया में किसी भी एक्जाम कि तयारी करनी है जाए यूपी असे जो से हो बैंक और को रेल फोचर 화.ण क्वे को मिल जाएगा किसी भी एक्जाम के लिए लाइट क्लासेस टेस्ट सेरीज डाउट क्लेरिंस सेशन पीडियेफ टॉप एजुगेटर की क्लासेस सब कुछ आपको अविलेबल हो जाएगे आपको डाउनलोड करना है मुबाइल नंबर डालना है फिर अपना गोल सेलेट कर ये एक साल के दो साल के सब्सक्रिप्शन लेने पर आपको फोर मन्त एडिशनल ने जो की फ्री मिल रहे हैं ठीक है ये इंडिया करेंट अपके न्यू चैनल ने इसको सब्सक्राइब कर लिजेगा तल नया वीडियो जो है अभी मैंने डाला है जो की पंजाब के एड्यूकेशन सिस्टम पे है तो जो जॉइन कर लीजेगा इस चैनल को लिंक मैंने कॉमेंट में द लोग देखने को मिलते हैं लेकिन बस समझधारी इस बात की कि क्या आप उस चीज के लिए ओपन हो या नहीं हो हमेशा इस बात का ध्यान रखे कि आज कोई भी चीज आपके बास में मानता हूं बैस्ट है लेकिन उससे भी बैस्ट होने के चांसे फीचर में हमेशा होते हैं अगर आप लाइफ को मौका देते हो तो तो maturity और wisdom इसी के अंदर है कि life के changes को accept किया जाए और उसके बाद में आगे जाए जाए देखिएगा दोस्तों जीवन में और अच्छे लोग और अच्छी चीजे आपको देखने को मिलेगी बस open रही हमेशा changes के लिए यह जो cry हमेशा जो है ना यह रोने की जो प्रवर्ति वो सही नहीं है हैना कि इससे best कुछ नहीं होगा ऐसा कुछ बे नहीं लाइफ आगे बढ़ती है और भी बहुत अच्छे चीजे जो है लाइफ में होती रहती है ना तो जितने भी हमारे close one भी अगर कई बार ऐसा होता ह नहीं है तो उमीद करता हूं कि आप इस बात को समझेंगे और life को मौवँव आन करके एक्सेप्ट को एकसेप्ट करने को लेकर हमिशा धान रखेंगे चलिए आगे बात करते हैं सबसे पहले दोस्तों गूप कर अलाइंस के बारे में बात करेंगे लीडर्स ने जो गूप क के ऊपर यहां पर बात्चीत होईगी एक तो होईगी दोस्ते आपर इलेक्शन को लेकर एक होगी डेलिमिटेशन कमिशन है ना वापस से परिसीमन का आयोग जो है उसकी तीसरा होगा यहां पर वापस से स्टेट हुड को लेकर है ना तो ऐसे तीन-चार मुद्धों के ऊपर बात्चीर होने के लिकने आपे बोला जा रहा है यहां पर दोस्तों लास्ट्र मंच की मीटिंग के जोकी करवाएगे देखिए रास्ट्र मंच क्या है यह एक दोजार अक्ठारा में यश्वंत सिनाजी जो थे ना उनके द्वारा बनाया गया था जब वो बीजेटी से अलग है इन दोनों को हटाने के लावाज जितनी भी आपोजीशन है ना वो सारे इसके अंदर पार्टिसिपेट करते हैं हाला कि यहां पर आइंसी के लोगों ने भी कई लोगों ने यहां पर आया थे इन से मिलने लेकिन राश्ट्र मंच उसी लिए बनाए कुछ लोग इससे हमें कोई अभी पेपर पॉइंट अभी से कोई कोरिलेशन नहीं है स्टेट रूट की बात करेंगे तो यह भी जब होएगा तभी बात कर पाएंगे यहां पर जो सेकिंड वाला मुद्दा है ना डेलिमिटेशन कमिशन परी सीमन आयोग इसके बारे में हमें जानकर ल रिजन है और यह अपना जम्मू वाला रिजन है तो वापस से डेलिमिटेशन में होता क्या है कि आपकी जो बाउंडरी जना लोग सबा और विदान सबाकी उनको वापस से चेंड किया जाता है अकौर्डिंग तो पॉपुलेशन है ना उसके इसाब से माँपे सीट है जो क कि इसमें इंक्लूडेट है गुलाम नभी आजाद फारुक अब्दुल्ला साथ में आपके यह महबुवा मुफ्ति यह सभी लोग है जो कि इसके अंदर शामिल है समझ गए डेलिमिटेशन क्या होता है यह एक्ट होता है जिससे आप बाउंडरी सेट करते हो किसी भी लोग एसेंबली में भी और लोगसभा सीथ में भी ठीक है चलिए इलेक्शन कमिशन के दुवारा इसको प्रोसेस के दुवारा किया जाता है तोटल एर्या को जो है स्मॉछलर यूट में डिवाइड कि आजाता है ताकि इलेक्शन स्मूथली करवाया जा सके और गवर्नेंस के अ ठीक है चलिए अगे बात करते हैं और इसमें क्या होगा कि सेंटाओं इस डैडिड़ क्या है कि जम्मो Fel papa है कि जम alum में कश्मीर में जाना सीटे होती है तो साय्क कश्मीर सा और बनता है सिर्म बनता है लेकिन सेंटर में इनकी को और तो वह मैं tại झालUD यहां ह disp हैffeeह त। okay guys center की क्या कोशिच होगी आप News election में क्या हो जम्यू के पास में ज़्यादा seat हो ताकि CM मनें वह जम्यू रिजन से बनें यह मैं center की strategy के बारे में बात कर रहा हूँ बसा इतर्से टोरी देखेंगे तो 35% जो population है वह कश्मी division में रहती है समझगे मेरे बात अगर आप यहाँ पर मैप देखोगे कि कौन से परिसीमन आयो गए वो कहां से क्या कर सकता है तो देखिए जम्मू डिविजन की अगर आप टोटल पॉपुलेशन की बात करोगे तो आप 53 लाट के आसपास है जिसमें आपका किस्तवार, रामबान, राइसी, सांबा, डूडा, पुंच, उद्धांपूर, कत्वा, राजोरी और जम्मू यह सारे की सारे हैं जिसमें से मेजरली मेजरली देखिए 12% तो जम्मू में रहती है लेकिन जब आप कश्मी डिविजन की बात करते हैं तो यहां पर देखिए 12.5 लाग शिंदगर में इतना डिलिमिंटेशन कमिशन जो है वो कैसे इसको जस्टिफाय करेगा कैसे डिविजन करेगा यह आने वाले दिनों के अंदर ही पता चलेगा यह देख सकते हो आप यह अपना पूरा का पुरा लडाक वाला एरिया जो कि आप देख सकते हैं ठीके गाईस यह एकक्साइच ने चैना को गिफ्ट कर देती जैसे कि उनकी खुद की हो पता नहीं तो यह देखिए अपना स्याची ने जहां पर हमने जो है चलिए आगे बात करते हैं चलिए आगे बात करते हैं चलिए आगे बात करते हैं तो आपर आप देख सकते हैं डेलिमिटेशन जो एक्साइज से जम्मु और कश्मीर के अंदर पास जो हो डिफरेंट होती थी जो कि हमारे बाकी कंट्रे से होती थी क्यों क्योंकि इसको सब्सक्राइब करते हैं तो अब यहां पर जैसे कि हमारे बाकी जगह पर होता है उसी प्रकार्स होगा कुल्मला के पॉपुलेशन को जो है वह सीटों का अकॉडिंगी डिवाइड किया जाएगा और यह वापस से रेडिफाइन किया जाएगा ठीक है आगे बात करते हैं यहां पर डेलिमिटेशन कमिशन जो है जम्मु कश्मी के लिए सेटप किया गया इसको एड़ कॉन कर रहे है जस्टिस ह प्रकाज दिशाई नाम ध्यान रखीगा पेपर में पूछेंगे और इसमें एलेक्शन कमिशनर भी है स्टेट एलेक्शन कमिशनर भी है पांच असुसीट मेंबर भी है जुतेंदर सिंग जुगल किशोर है ना फारुक अब्दुल्ला असान मौसॉदी मौंब्मद अक्ब ठीक है यहां पर देख लेते हैं कॉंसे न्यूज है बिलकुल यह वाली नीचे की तरफ आप देख सकते हैं वर्ड का फॉर्स्ट जैनेटिकली मौडिफाइड रबर का जो सैपलिंग है जोस्तों जो कि आसाम के अंदर जो की प्लांट किया गया है जैनेटिकली सब्सक्राइड यहां पर लगाया है एक्शली डिफ्राइड के जो ब्रॉब्लम के जो प्लांट फेन आ यह आपके इनको हुबिट क्लाम मेट होता है समझे वेरी बात से होता है यह आपको मेजर लिए आपको अमेजान वाला जो एरिया रेन फॉरेस्ट एपाफी अपको न तेखने को मिलेंगे वाँ क्लामिट चाहिए इसको वाँ हुमिट अब प्राब्लम यह कि हमारा जो नौर्ट इस इंडिया वहाँ पर आपको यह वाला टैमपरेचर तो मिलेगा नहीं यह थोड़ा फोल्ड एरिया तो यहां पर यह सर्वाइब नहीं कर पाते है ड़र प्लांट क्या है हर क्या होता है सिन्टिक्ली मॉडिफिकेशन गा मतलब कि प्लांट के अंदर जोो और अर्गनिसंग ऑन उसके अंदर जीन Спरेड करे जाते हैं फिर उसकी जो केपिसिटी होती वह इन vulnerabilities हो जाती हैं कई ऐसा इसा होता है कि कोई भी जैसे क्याÃसे कि मैंने आपको ब infantry modified कानो नोर्मली तीन में लाउनल है अगर मैर्मनी assा करते interes उसको वह उसके ओपर एक्ट निए करेंगे लाब होने की प्रवरति है वह साथ दिन हो जाएगी समझ गए तो जो भी उसके नेगिटीव पॉइंट होता है उसको हटाया जाता है जैसे कि यह रबर प्लांट है जो की तेंपरिचर में नहीं रहे सकता था अभी रह सकता है क्यों क्यों कि हमने इसको जैनिटिकली इंडिया डबल डबल यह दोस्तों कहां पर के अंदर तो इनके दुवारा दोस्तों यह प्लांट है जो की डबलाप किया गया है तिक शिलॉंग में और मेगालिया जो है न वहां पर आइवे के ऊपर जो है इसको रबर बोर्ड के जो चेर्मेर एक्जिकुटिव डाइटर है क इमिद करता हूँ कि आपको समझ में अगया होगा यह जो बात होती जैनेटिकली ओडिफएट क्रॉप किया इसा नहीं इंडिया में पहली बार हो रहा है समझ के हम लोग जैटिकली ओट्फएट को हें वह वह बेचते बनाते भी है है थे अलाखकि इसके अलावा जो बाकी से क्रॉप से उसका हमारे इंडिया के और अलाव नहीं है क्योंकि इसके लेकर इसके अब इसके बनाटेज़ और इसके नुकसान हो गया वालूम है कि आपका प्रॉडेक्शन बढ़ जायका अंदर का मोझाएगा इसन डाट लेकिन उसको नुकसान है उसको लेकर काफी कॉंट इस्टेंट बन जाएगा या फिर हर्बिसाइड टॉल्रेंट बन जाएगा कोई नों कोई बैरिफिट है जो कि उसको मिल जाएगा गॉर्मेंट दोस्तों अप्रूवल कमर्शल कल्टिवेशन के लिए नहीं दे रखा है हालक जैसे कि हमने ब्रिंजल हो गया मस्टर्ड हो गया जो खराब करते हैं लेकिन ने यह बड्र करें तो एसके बाद में क्या उगया यह रशेस्टेंट हो गया इनके पास में पावर अगयी कर वाकिन के पास में खराब यहां पर आप देख सकते हैं जो कि आम लोग पर इंसर्ट करते हैं जो कि पिंक बॉल वाम से हमें बचाता है यह क्या करता है हर्भी साइट हो जाता है कॉटन ठीक है आपकी स्वाइल ज्यादा अच्छी तरीके से परफॉर्म करेंगी बीटी ब्रिंजल मस्टर्ड यह भी हमने दोस्तों बनाये थे ठीक है लीगल पोजीशन की बात करें तो जैसे कि मैंने आपको बता है जैनेटिक एंजिनियरिंग अप्रिजल कमीटी बना रखिये जो अब यहां पर लाओ नहीं कर रखा लेकिन ऐसा नहीं है पुरी दुनिया में जो भी ऐसा ही हो रखा है ऐसा नहीं हमने इंपोर्ट के ओपर भी लगा रखा है मैक्सिमम एक परसें से जादा जैनेटिक ली मॉडिफाइड क्रॉप जो हैं लोग इंपोर्ट नहीं दुनिया में देखोंगे तो आपको देखेगा कि बहुत सारे देश से जो की प्रोडेक्शन कर रहे हैं यूस कर रहा है ब्रजील अर्जंटिना कैनेडा हम सिर्फ कॉटन का ही कर रहे हैं चाइना देखिए कॉटन पापाया टॉमेटो स्वीट पैपर बहुत चीजों का प् पेज नुमबर 11 की तरफ दोस्तों यहां पर हम लोग बात करेंगे वह वापस सही यूवन एचार सी के बारे में बात करेंगे कल फर सो भी यूवन एक्टार सी के स्टेट्मेंट आये थे जिसमें और इंडियन गौर्नमेंट के जो नियू आईटी रूल से उनको क्रिटिसम किया था अब भी अब लोग दोस्तों बात करेंगे किसको लेकर चाइना को लेकर यूवन एचार से के अंदर दोस्तों यहां पर कई सारे देशों ने जो है वह बीजिंग को पर किटिस्टिम किया चान्सर्ट दिखा है जिस तरीके से विमन रैक्स का वाइलेशन दोस्तों चाना के अंदर है जो कि यूबलर मुस्टेम्स को लेकर हो रहा है इसके बारे में बात करेंगे क्या मुद्दा है इसके अलावा दोस्तों यूश यूआज ग्लोगत करेगा गूबली काफी रसी यूशन की यूश अविलेबल कर वारा है आज के टाइंग पहे चलिए तो मो जो जहां पर बहुत जादा क्रैकडाउन किया जाता है चाइना के दुवारा उन एरिया के अंदर हुमेन रैट्स के वाइलेशन को लेकर दोस्ते हैं आपर सेंटर में उनको वहां से निकाला जाए और एक बहतर हुमेन रैट्स के लाइफ है जो कि दी जाए तो कई सारे देश ऑस्टेलिया ब्रेटेन फ्रांस जर्मनी इटली जापैन इस्पेन यूएस कई सारे देशों ने दोस्तों चैनल को इसको लेकर क्रिटिंजम किया है अब य चलिए अब आप यहां पर देख सकते हैं लास्ट यह देखो पहले में आपको बैग्राउंड में लेकर चलता हूं कुछ सालों से दोस्तों क्या हो रहा था कि की बहुत सारी ऐसी गटनाएं के बारे में पता चल रहा था कि चैना ने जो आपने वेस्टन वाली साइड है वह क्या कई सारी हंड्रेड वुमें जो तर्की में रहते हैं यूगलेर मुस्लिम उन्होंने इंटरनेशनल रूमेंडे के ओपर भी प्रोटेस्ट किया था और यह बोला था कि चाइना और तर्की के बीच में कोई भी अग्रिमेंट है जो कि नहीं होना चाहिए किसको लेकर मास इंकारणेशन जिस तरह के से चाहिना की एरिए में हो रहा है उसको लेकर चाहिना यह बूल रहा है तो उनको वहांने ने तो लेकिन तरुकी ने भी बोला कि इह तो है print के जो तो पुरी दुनिया में बहुत ही कॉमन है कि इस वाले एरिया के अंदर जो यह चाइना का यह वाला पार्ट है दोस्तों वेस्टन वाला यहां पर बहुत सारे मुस्लिम कम्यूनिटीज रहती है के अनदर और इनके जो लिंग्स है वह पर देखने को मिलता है इसलिए चाइना मेशा क्या करता है इनको टैरिर्जम के वाइलेंस के हेट्रेट के इस तरके के इंग्जाम लगा के क्रेक्डाउन करता रहता है और यहां पर देखिए लेकिन चाइना जो है इनको खुद का पार्ट नहीं मानता रिजनल मानने तौरप इनको देखता है और यह मानने से मना करता है कि यह इंडिजीनेश ग्रूप है ओके यह सारी कम्मुनिटी जो है जिंग्जांग वाले प्रोविंस में रहती है और है ना ठीक है चलिए इसके अलावा आप देख सकते हैं बहुत साधिया पर्सीकुशन से लोगों की मडर है जो कि यहां पर करे ग मुश्किल हो गया उसके बाद मैं कुछ वाइलेंस है जो कि देखने को मिली 2009 के अंदर दंगे हो गए और उसके बाद मैं इन्होंने क्रैकडाउन करना चालू कर दिया ठीक है काफी फॉल्स अक्विजिशन चाइनीज के दुवारा टेरिजम और सेपरेटीजम का लगाया ज चलते हैं आगे दोस्तों जो कि पेस्ट नंबर 12 यहां पर हम लोग जो बात करने वाले हैं वह लोग बात करेंगे एक और इंपोर्टन इस्यू के बारे में जो कि यह दोस्तों मैंमार की आर्मी और अडानी पोर्ट को लेकर ठीक है यार देखो नोट्स जो है वो कैसे एक मुद्धा पेपर पॉइंटर जो भी हमने डिसकस किया है चाहिए फिर वो यह वाला हो चाहिए फिर इससे पहले युए अर्ट सी वाला हो ठीक है यह सब पेपर में जो है आपके सवाल बनते हैं आपके साइंस के जो बाइलोजिक सवाल बनते हैं जीन क्रॉप से तो हर स्टार्टिंग बतान ने color been open कि या करके की केंट से कंप नौर्वेजिए फंड कंड नौर्वेज़ नौरवेजियान. पेंशन फंड की एलपी उसने दोस्तों अपने जो शेर थे अडानिपोर्ट में बेच दिये हैं और यह बोलके बेचें कि यह अमारे गाइडलाइन को जो है फॉलो नहीं कर पा रहा है जो हमारे गाइडलाइन से कि हम एथिक्स के साथ में काम करते हैं वह यह फॉलो अडा रिपोर्ट वाले नहीं कर रहे हैं चलिए अब इस मुद्दे के ओपर बात करते हैं ऐसा क्यों हो रहा है अभी दो-तिन मैंने पहले भी लिए निने क्या क्या अडानी जो पॉइंट नांकी एंध्शेन इस करना की क्या में में 300-00-000 Kristen मेंन के साथ में क्या उकट और एक कंपनी इसके साथ में मैंनी कीा दोवारा कंट्रोल करी जाती है अब आपको मालूमें मेनमार की आर्मी उस पैसों का क्या करेगी वहां के लोगों को मारेगी वहां के लोगों में वाइलेंस करेगी डेमोक्रेसी का कतल कर दिया है मेनमार की आर्मी ने तो वहां पर पूरी तरीके से पूरी दुनिया के अंदर बेज़ती है जो कि आघ के टाइम पर मेनमार की आरमी की हो रही है अब यह जो पैसा मिलेगा हो आर्मी के पाथ जाएगा समझ के दुनिया में इसके उपर लगा रहे जब अडाने से पूछा गया तो अडानी ने मना कर दिया कि हमारे से कोई भी रिलेक्शनशिप जो है वह ऐसी कंपनी के साथ में नहीं है फिर बाद में क्या हुआ एक उस्टेलियन न्यूस्पेपर ने दोस्तों क्या किया एक न्य हो गया है बात कि कहीना कहीन जो अडानी इनके साथ में है ना इस वाली अडिया के इंदर एक कंटेनर पोर्ट है जो की बना रहे थे उसके बाद में क्या हो गया जो एसनपी 500 की आपने स्टॉक मार्केट का नाम सुना होगा उसका जो इंडेक्स है उसमें से भी अडानी को निकाल दिया गया जो कि यूएस का बहुत ही फेमस माना जाता है उन्होंने भी दोस्तों रिमूव कर दिया इंडियान अडानी पोर्ट और स्पेशल एकनोमिक जोन को सस्टेनेब्लिटी इंडेक्स के अंदर क्योंकि इनके में माल की मिलिटरी के साथ में दोस्तों फूमन कॉर्परेशन यह जो कंपनी है यह मिलिटरी के दोवारा बैक करें जाती है तो इस वजे से काफी ज़्यादा यहां पर समस्या करी हुई और इस वज़े से जो की यल्पी कंपनी है नौर्वेजी की जो कंपनी है इसने बोल दिया कि मैं डी इंवेस्ट कर रहे हैं हम लोग अधानी के स्टेक मैनमार के आर्मी के लिंक के वज़े से वन मिलियन डॉलर जो कि इनने पूर्ट के लगाया था तो यह वापस से जो अपने पैसा ले रहे हैं और अपने शेर यहां पे दे रहे हैं तो यह आप जोस्तों काफी जादा प्रब्लम है जो की देखने को मिली मै अधानी के बहुत जादा आप वाग ट्रस कर सकते हो अम्मानी की कंपनी के ऊपर तोड़ा बहुत ऐसा चीजे कई सारे चार्जर जो कि आपको वह बार देखने को मिल जाते हैं इंग्मेन स्टॉक मार्केट में बात करें तो अधानी की जी के जो स्टॉक से वह अधानी पोर सेंटे जो की उपर ही इंडिया में इसका कोई जादा इंपक्ट नहीं पड़ा यह देख सकते हैं आउपर ही हाला कि कुछ तैम से जरूर नीचे आए हैं लेकिन यह काफी अच्छा प्रॉफिट लोगों को देखे गया है पेस नमबर 13 की बात करते हैं दोस्तों तो दो दिन का टेस्ट में जो है वो बारिश की बेट चेर चुका है और दो दिन के अंदर गेम हुआ जिसमें तीन इनिंग है जो की दो इनिंग हो चुकी है लेकिन मुझे लगता है कि एक ट्रॉज जाएगा अगर एक दिन और एक्स्टा मिलता है वैसे रिजर्व डेर रखा गया है थ लुट के लिएगा तो रेड़ फंड जो है वो फॉर्स्ट मुमेंड बन चुकी है जो की इंग्लेंड के मैं होम इंटरनेशनल मेच के अंदर जो की करेगी वोके हैस टीटुएगा मैच होने वाला है कादिप में वहाँ पर यह जो की करने वाली है आँग्ड के बारे में ब को लेकर आपको मालूम है कि अभी डेल्टा प्लस वेरियंट है जो कि दुनिया के नौ देशियों में देखने को मिला है उसी वज़े से दोस्तों यहां पर केसे मिलने के बाद में डेल्टा प्लस को भी हमने वेरिंट ऑफ कंशन केटेगरी में जो है वो डाल दिया है दो केट नहीं होते जादा प्लस के नहीं है लेकिन जैसे ही यह लगता है हम उसको इंटर्सट ऑफ कंशन वाली केटेगरी में डाल देते हैं ताकि उसके उसके हरे के सब्सक्राइब कर रहा है उसके बारे में लोग जान सके तो तीन राज्जों के अंदर महरास्ट्रा हो गया नेपाल चाइना रश्या बूटा रश्या इन सारे दिशों में देखने को मिले हैं आगे बात करते हैं जो कि यह इंडियन एर फोर्स और नेवी जो है वह जॉइंट कंडेक्ट कर रही एक्सेज यूएस के साथ में दोस्तों नाम क्या रखा गया है नाम रखा गया है पैसेज एक्सौइज है जोकी यूएस की नवी और वहां की एरफोर्स हमारी नेवी और हमारी एरफोर्स है जो कि इसके अंदर पाह्टिसपेट करने नहीं है लेकिन आपको यह सारे पता होने चाहिए 2021 के अंदर हमने दोस्तों कौन-कौन से देशों के साथ में कौन-कौन से एक्साइज है जो की कंडेक्ट करिया उब्लीट करता हूं कि आपको नजर आरा होगा हाँ कि नजर आरा है अपर पैस्टेग्स की बात करें इंडिया और युएस के बीच में जुदभ्यास्ते नजर आ रहा है युद्भ्यास्ते देजर्ट से बारे में बात करें तो कई सारे देशों के साथ में सेक्साइज को कंडेक्टे करवाया जू है ठीक है दिख रहे हैं कि आपको है चलिए है ठीक है मैं आपको यहां पर दिता हूं पैसेक्स जो है वह तो यूएस से युद्ध अभ्यास जो है यह भी यूएसे के साथ में इसके अलावा डेजर्ट फ्लैक के बारे में बात करें तो कई देशों ने पार्टिसिपेट किया इसमें U.S. हो गया फ्रांस हो गया, विएया साथ कोरिया हो गया साौधी अरेविया और समाझ गें नहीं इंतनी ऑ इननी आनञे धाप केन पो प्रकार से इरान रस्यार duż imagin premi के साथ और इरान रस्या सिक्योरिया गल mir जो runner आच कर बाये जिसकोां इंडिय कि देजर्ट नाइट की बाद करें तो यह किसके बीच में इंडिया और प्रांस के बीच में ध्यान रखेगा उके उसी प्रकार से एंफेक्स थी इसके अंदर इंडियन का इंडियन नेवी एर फोर्स और आर्मी इन तीनों ने जोस्तों यह एक्साइज जो की करी थी ठीक है डॉमेस्टिक लिए थी सी वीजल होती है जो कि अपना कोस्त गार्ड करता है इसी प्रकार से व्रज्व प्रहार है प्रहार यह किसके बीच में होती है यह भी इंडिया और युए से के बीच में होती है ठीक है वैसे डिस्टिक करके हुई एक और देस्टिक हमारे और उजबेकिस्तान के वीच में जान रखेगा ठीक है और पैसे नाम से भी जो थी हाँ ठीक है तो यह सारी चीज़ें आपको जान रखने हैं आगे बात करते हैं जनसत्ता की दोस्तों जनसत्ता के अंदर तो कुछ भी ऐसा इंपॉर्टन नहीं है जो की कुछ अलग से आप देख सकते हैं डेल्टा प्लस के रूप में 22 मामले हैं जो की देखने को मिले हैं आगे बात करते हैं नेक्स शलते हैं जो की है हमारी एक और इंपॉर्टन न्यूज है ना न्यू इकॉमर्ट्स रूल्स को लेकर देखिए रिसेंटली गॉवर्मेंट आफ इंडिया ने दोस्ता अनौन्स किया है वो अमेंडमेंट कर रहे हैं कंट्री के कंजूमर प्रोटेक्शन इकॉमर्ट्स रूल 2020 के अंदर ताकि अन्फेर जो ट्रेड ट्रेड प्रेक्टिसेज उनको रोका जा सके और प्रोटेट कर सके कंजूमर को चीट होने से आपको मालू में कई बार क्या होता है कि कई सारे से पूर्टल्स होते हैं और लाइन के ओप और लेकिन वह प्रेड़ बनाने की बात होती है तो उसको रोकने के लिए दोस्तों आपे बोला गया है सर्टेन काइंड ऑफ जो फ्लैश सेल होती है ना उसको रोकने के लिए बोला है कि वह ऐसा जो नहीं किया जा है और साथ में प्लैट्फॉर्म्स को जो है सरकार के आदे डिए और शोला में लोग आज सत्रा क्रोर लोग जो कि यह उनलाइन शॉपिंग कर रहे हैं लोग जो है लोग जो है जो एक आपको मालूम होगा चार मैंसे दो मुबाइल आज की टाइम पे एक उलाइन नहीं तो बहुत जादा चेंग्य जो की लोगों में आज चुका है तीन तो आप देख सकते हैं इंडिया के तीन नए इंटरेट यूजर हर सेकंड इंडिया में जुड रहे हैं जो की यूजर नंबर के इसाब से इंडिया बन चुका है तो 32 करोड लोग है जो कि आज की टाइम पर इस्टिमिनेट जो की शॉपिंग जो की करेंगे यह भी नंबर जो है कम है 32 करोड के असपास है नंबर 32 करोड के आसपास ठीक है तो आप देख सकते हैं काफी पैसा जो की ऑनलाइन के अंदर खर्च हो रहा है जिसमें नंबर बन के तो पर है आपका फ्लिपकार्ड फ्लिपकार्ड और मैंतरा 45 परसेंट फिर आपका स्नैपडील फ्रीचार्ज फिर आपका अमेजॉन है पेटियम है इस तरह के से शॉपिंग करी जा रही है ठीक है तो जो पुराने देखो क्या होता है कि कई बार होली दिवाली के ओपर जो से लगती है को यह कीजन के ओपर से लगती है वो तो समझ मा आता है यह ना तो जो कंवेंशनल फ्लैश से जो थर्ड पार्टे सेलर जो है ना उनको बैन ली किया गया है लेकिन बार बार अगर आप बैक टू बैक ही इस तरह के क्या हरकते कर रहे हो ताकि कि किसी और को करेगा law enforcement agencies के साथ में तो यह सब भी जो है उनको apply करना पड़ेगा जैसे कि जो आइटी वाले में में मोला था ना आइटी रूल्स में वैसे ही e-commerce कंपनियों को भी यहां पे officer से जो क्या पॉइंट करने के लिए बोला है जो कि अविलेबल रहेगा ठीक है तो पुराने वा कोड के बाद में है ना कंप्लेंट के लिए कंप्लेंट को और जहां पर कंप्लेंट कर सकते हो अच्छी बात के लिए पहले को इसके उपर लाइबलिटी नहीं थी civil court में जाता थे आप लेकिन अभी आप consumer court में जा सकते हो अगर आपको प्रोडेट खराब मिलता है तो पहले एक डिस्ट्रिक के पास 20 लाग तक के case स्टेट में एक करोड और एक करोड चो पर national level के ओपर consumer court में हुआ करते थे अभी इसका चेंज कर दिया गया है एक करोड डि सबसे पहले 1979 में असा हुआ था पहली बार online shopping system में जो की माइचल एलडिज के दुबारा demonstrate जो की किया गया था दुनिया में पहली बार business to business marketplace था फिर.com आगया 2020 में फिट दोस्तों आपको मालूम है कंप्रियों की बैंकरी बहुत सारी और इंडिया के अंदर दोस्तों काफी ग्रों गया इंडिया का e-commerce market चलिए अगे बात करते हैं साइज आप देख सकते हो बहुत बड़ी साइज है जो की इंडिस्ट्री के हो चुकिए e-commerce की आने आना टेंटे और भी जादा हो जाएगी चलिए नेक्स नियूस के ऊपर चलते हैं दोस्तों जो की है अपनी तमिल लाडु के एकनॉमिक एडवाइजरी काउंसिल को लेकर तो तमिल लाडु ने बहुत ब्रिलियंट फैसला लिया है कि दुनिया के जो टॉप ऐसे इंडियन अमेरिकंस हैं इंडियन ओरिजन के लोग है जो की इकनॉमिस्ट है उनको अपने एडवाइजरी बोर्ड में डाला है ताक कि तमिल लाड बच्चों के लिए जो काम करती है वहां पर भी में एड्वाइजरी बोर्ड बनाने वाला हूँ खिल्ट के लिए जो बहुत जाए एकस्पर्ड होंगे वहां पर प्रिशान नहों आप अपने अपने टाइम गेस्न ना करो जो किसी स्पेसिफिक में काम करतें कई सालों से का कर रहें उनको बहुत इमेंस नॉलेज होती है तो उनको करेक्ट करना बहुत जरूरी होता है इसी परकार से दोस्तों टेबिल नाटू की जो गॉवर्मेंट है उन्होंने भी एक नॉमिक एडवाइजरी काउंसल बनाएंगे चीफ मिनिस्टर कि जो की एकनोमिक एक्सपर है व बहुत जबर्दस पर्संट इनके साथ में भी गॉवर्मेंट की बने नहीं लेकिन यह भी बहुत जबर्दस्त इकनोमिस्ट है इसके अलावा बात करें आपे जीन ड्रेस करके यह नैशनल एड्वासरी काउंसल आप इंडिया की मेंबर है एक नारायन है दोस्तों सेकेट्र गोपिनात है इन सबको इंडिया में लाके इंडिया को कैसे हम लोग निकाल सकते हैं एकनोमिक प्रॉब्लम से जॉब कर सकते हैं इनकी हेल्प लेनी चाहिए अगर कोई कर रहा है तो इसको इंक्लूड करना चाहिए समझ गए चलिए आगे बात करते हैं नेक्ष्ट होता है अगर इनकी बाते इंप्लेमेंट करेंगे तो डेफिनेटल फायदा मिलेगा पता नहीं होगा शैद आप लोगो जो पिनराई विजयानन जो है जो करिला के जो सीम है उनकी जो चीफ एकनोमिक एडवाइसर जो पहले होगा करती ती अब इतना हो तो है नहीं मुझे नहीं प मैं चेहिंट वाइसर एक गपिटल है जोपीटर आपको को मिलेगे तमिल नाडु का मैप है यहापकर कन्या कुमारी लास्ट में चलिए ठीके वाइडलाफ सेंचुरी इसकी बात करें तो जो इंपॉर्डन आइपर में पूछते हैं वो है आपके इंद्रागांधी नैश्न पाक हो गया और कन्या कुमारी वाइड लेफ सेंचुरी तो कर लोगे पलानी हील्स है इंपॉर्णेंट है थीक है बाकी तो इंपॉर्णेंट नहीं है नेक्स चलते हैं जो कि टेंपल्स को लेके तो आपको सुना होगा मिनाक्षी टेंपल मदुराई में रंगनात्य सवामी ट सेंपलTanjavur में औरी एरामक्तेश्वा टेंपल में रहस केकि इंपल है कांचिपुरम औरम यह सारे बहुत व्यक्रनि एंपॉर्णे की बात करें क्यालीए लैक और पुलिकट लेक यह सारे रड हिल्लेकी FLP it दैंब政 की बात करें पुलिकर दिया वह तो आंधरा के अंदर है यह ना यह वाली लेक इंपोरेंट है आपके लिए डेडिल लेक बीपोरेंट है चलिये थी आगे बात करें तो मैंक्यूट डैम हो गया ना भावानी सागर डैम इस्टीडियम में चिदामरम चेपक स्टीडियम इसको अपन इंपोरनेंट है और चन्नेई पोर्ट है चिदामरम पॉर्ट एनवर पुर्ट है और इंडर गांधि अंनल यावग नैशनल पार्ग गंठी नेशनल पार्क गल्फ ऑब मननार नेशनल पार्ग यह सारे में मैत्रपून कुंदा कुलम नेशनल नुक्लियर पावर प्लांड है तो यह सारे के सारी बाते आपके लिए मैं तर्पूर ने से संब्सक्राइब दोस्तों जो कि हमारे आसाम गवर्मेंट ने कर दोस्तों स्वामिट्री स्कीम ने से साथ में कोल्याबरेशन जो कि आसाम के द्वारा किया रहा है दखके दोन में प्रॉपर्टी के बारे में जानकरी ले सके ठीक है यह देखे स्वामित्री स्कीम जो है नैशनल पंचायती रहा जाता है है और उसको इसकों वाले कैटेगरी में की कमिट्टी के दिवारा बोला जाये हाई तो बहुत बड़ा sekali को हुचता है तो तो टोडेंगल से लेकर बहुत चीज़े जो आइए रोक दी जाती है अभी बहुत लाज जो है रेविनिय। के लिए UN UNESCO की जो कमिटी है उसने दोस्तों बोला कि ग्रेट बैरियर रीफ को इंडेंजर कैटेगरी में इंक्लूड कर जाए क्योंकि काफी जो है आपे कोलर रीफ जो की कम हो रही है समझे मेरी बात ठीक है बहुत लाज्ज टूरिस अट्रक्शन जो कि ऑस्टिया में आते है थाउजन सब्सक्राइब को जॉब बिलती है यहां पर के दोसर पंद्रा के अंदर भी बोला गया था कि यहां पर बिग इस्ट कोल्ट सिस्टम वर्ल्ड का जो है वह ऑस्टिया के अंदर यह आपको मालूम होगा यह जो वेस्ट नॉर्ट यस्ट वाला पार्ट है ना सब्सक्राइब कर दोस्तों आपको देखने को मिलती है कोरल जो थे ना उनसे दोस्तों यह को बने विए बहुत ही ब्यूटिफुल है बहुत जादा मल्टी आपको यहां पर यहां पर यह देखने को मिलेगी ठेके गाइज नेक्स न्यूस की तरफ चलते हैं जो कि हमारी है किसको लेकर केके शैलिजा जी को अवार्ड मिला जोस्तों सी यू ओपन सोसाइटी प्राइस से सम्मानित है जो कि इनको किया गया है पूरे कोवेट पंडानिमित के अंदर जो एक हैल्थ मिनिस्टर जो की रोड के ओपर आया जिसने लोगों की मदद करें जिसके लिए कर काफी अप्रिशेट किया गया वह एक ही माने जाती है दोस्त इसको देखने को मिलेगा आम जनता ने बहुत मदद करी लेकिन यहां पर पॉलिटीशन ने बहुत ही कम मदद करी है यह रियालेटी है यहां पर सेंट्र यूरोपियन उनिवर्सिटी का एक ओपन सुसाइटी अवार्ड है जो की दूस्तों इनको आप पर दिया गया है यू इसको देखने को मिलता है इस वाले इरिया में आपको देखने को मिलता है अब ही क्या हुआ था काफी टाइम पहले कुछ स्टेडी होई थी जिसमें बताया गया था कि ग्लेशिर ना यह बहुत द्युक्त अन्स स्टेबल हो चुका है अब उसमें काफी स्टेबल है जो कि पहले वाली स्टेडी से बताया गया है थैविट इसको कहते हैं दोस्तों और वानों तबिगेस्ट एक्जामपन शो कि अन् फाइंडिंग करी और वेस्ट अंटार्टिका वाले रिजन में यहां पे तो दूसरा वाला है यहां पर जो है वो टॉटन ग्लेशियर है जो वेस्टन वाला एरिया नहीं यह वाला यह पर यह लेकिन यह पर यह चलिए ठीक है और इसके अलावा तो अगर बात करें तो कुछ और तो जाधा इसके इंदर important है नीं काफी content तो काफी है लेकिन कुछ जादा इसमें इसमें नहीं थिक है थीक है थीक है आप देख सकते हैं किस तरी कंशल मतलब जोए गया बहुते जा रहे है और न जो नहीं नहीं करी गई इंडियन कांसली की दुवारा और उन्होंने बत जाते हैं लेकिन अगर आप इनके अंदर nutrition का content देखोगे तो कम होता जा रहा है समझगे मेरे बात तो आप यहां पर देखोगे तो stable food जोस्तों मेज़र्टी मिजॉर्टी ऑफ इंडियल्स का 10,000 सालों से मतलब यह कंजूम किया जा रहा है लेकिन में न्यूटीशन जो इसका खताम होता जा रहा में जली बात करें तो जिंक और आइरन जो है इसमें कम हो रहा है समझ गए 1960 की अगर आप राइस और वीट चामल और गेहु कि अगर आप जिंक और आइरन उसमें देखोगे तो आपको 60 mg पर केजी और 27 mg पर केजी आपको आइरन और जिंक देखने को मिलता था अब भी जो स्टेडी करें यह पता किया गया कि आपका राइस के अंदर तो यहां पर 43 mg पर केजी हो चुका है और वीट में आपका 20 mg पर केजी हो चुका है तो आप देख सकते हैं ड्रास्टिक लिए आप दोस्तों नुट्रिशन के अंदर कमी है जो की देखने को मिल रही है है तो अभी काफी कम हो चुका है लेकिन जो हमारी नॉर्मल रिक्वार्मेंट है उसको पूरा करना तो जरूरी है तो यहां पर क्या हो चुका है यह तो हाई वेराइटी ही यह उता जाप दूसकी कमी है ना नुट्रिशन कंसंप्रेशन जैब डिखने जोगा है इसको क्या क्या ना है रिग्राइग को यूज कर रहे हैं दो इसका इक बहुत बड़ा कारण है जिसके वह से कम हो गए जो सोल की जो कौंटिट रही है वह डिगरेट हो गई है तो इसके विए नहीं मिल रहे हैं संट इस प्लांट के साथ जर्य जो की बढ़ा जाता एब से बीने से अव doubles कोटिफिकेशन ने जो कि इसको कहा जाता है यह देखिए हाई लेवल अब नूट्रिशन प्रडूस किया गया है दो रोगों मिला के ठीक है आज के दिन की इत्यास की बात करें तो यहां पर आप देख सकते हैं 1997 में जो शेफाकर ब्रदर से दामोदर और बाल क्रिश्टन उन्होंने बिटिश ऑफिसर जो है पूने में उसकी मित्यु करी थी जो कि बहुत बड़ा रिवलुश्टरी फिडम फाइटर जो है मुमेंट जो कि माना जाता है निचाद निताजी बोस्ट जी ने फॉरवड ब्ल कभी सोचा है कि बुक और आपका जो यह मुबाइल फोन इसमें से कर आप दोनों में से क्या पढ़ते हो तो क्या बैहता रहता है जो करेंगे 2015 में मैं इसी में बुलीव करता हूं मैं बुक्स में जादा बिलीव करता हूं पढ़ने में ना जैसे कि एक अगर मुझे कोई दे जो समझने के अंडरस्टैंडिंग है वो आपकी किताबों में जादा होती कंपरिटिव ली स्क्रीन के द्वारा तो यहां पे 2016 में एक डर्थ मॉथ कॉलेज है दोस्तों वहां पे दोस्तों यह स्टेडी के जो की करी गई तो फ्रिजिकल प्रिंट आउट जो है न स्टुए कर रहा है तो एक बच्चे की एजुकेशन को स्पॉंसर कर सकता है एक पीजा एक 500 रुपे पर मंत ना पैपने सब्सक्रिप्शन लेकर बच्चे के एजुकेशन को आगे बढ़ा सकते हैं पर मंत और उसके बदले में आपको बच्चे के पूरा डीटेल उसके मतली रिपोर् किसी बच्चों को एड्मिशन करवाना चाते हैं आपके आसपासा से बच्चे हैं जो की नहीं पढ़ पाते हैं तो आप वॉलेंटियर बनके इसमाइल फ्रावल में भी उनको पढ़वा सकते हैं ठीक चलिए आगे बात करते हैं यह इंडिया करेंट अफेर को जोइन कर ली जगा नया वीडियो आ चुका है साथ में अगर आपको किसी एक्जाम की प्रिपरेशन करनी है तो अनक्याडिमी प्लस के मार्दय हम से कर सकते हैं जहां पर आपका रेफिल कोड़ है भी एच्चु टैंड या बुनेस टैंड लाइफ क्लासेज सारी के सारी आपको मिल जाए उसके बाद में SSC, UPSC, IIT, NEET ठीक है कुछ भी आप सेलेट करिए प्लस पे जाएए गैट सब्सक्रिप्शन पे बारा या चौबिस मेने पे जाके नीचे भी एच्चु टैंड जो कि आप लगा सकते हैं ठीक आईज चलिए आगे बात करते हैं पहला सवाल आज का किस राज प्रदेश में परी सीमन परिक्रिया चल रही है पुरुष ट्रेस्ट निकेट में एक्टिक लेने वाले देशन अफ्रिका की गेंदवाज कौन से बन गये हैं दोज़दार किस के लिए प्रतिश सी एउउ उपन सुसाइटी प्रैस 2021 का किस को मिला है भारत की कोविड ने टि प्रदेश में आरत की भारत की कोविड अना थाले लिए हैने really शाले लिएétat का की एगा ने भारत की की कोविड़दान रienia ची कोविड़म है लिएवाजरश चाहां हिए